प्रिय विद्यार्थियों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे वनों के वर्गीकरण के बारे में। वन एवं वन्यजीव संसाधन नामक अध्याय से यह टॉपिक लिया गया है। तो वनों का वर्गीकरण प्रशासनिक आधार पर हम किस प्रकार से कर सकते हैं और यह किन किन भागों में बांटा जाता है, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे आरक्षित वन क्या है, आरक्षित वनों के क्या नियम होते हैं। उसके बाद हम जानेंगे संरक्षित वन क्या है और अंत में हम इस वीडियो में जानेंगे अवर्गीकृत वन क्या है। तो वनों का वर्गीकरण प्रशासनिक आधार पर किस प्रकार किया जाता है, तो देखिए इसको हम देखते हैं। प्रशासनिक आधार पर वनों का वर्गीकरण। वनों का वर्गीकरण विभिन्न भौगोलिक कारण, प्राकृतिक वनस्पति की जातियों, उनकी प्रकृति और उनके वितरण को निर्धारित करते हैं और इसके आधार पर वनों का वर्गीकरण होता है। प्रशासनिक उद्देश्यों के आधार पर वनों का वर्गीकरण तीन भागों में किया जा सकता है। पहला है आरक्षित वन, दूसरा संरक्षित वन और तीसरा है अवर्गीकृत वन। आरक्षित वन क्या है, आइए इसके बारे में सबसे पहले हम जानते हैं। आरक्षित वन किसे कहा जाता है? तो देखिए, आरक्षित वन वे वन हैं जो इमारती लकड़ी अथवा वन उत्पादों को सुरक्षित रखने के लिए, प्राप्त करने के लिए स्थायी रूप से सुरक्षित कर लिए गए हैं। किसके द्वारा? सरकार के द्वारा। और आरक्षित वनों में पशुओं को चराने और खेती आदि करने की अनुमति नहीं दी जाती है। देश के लगभग चौवन दशमलव चार प्रतिशत वन आरक्षित वनों की श्रेणी में सम्मिलित हैं। तो ये वन सरकार द्वारा पूर्ण रूप से आरक्षित रहते हैं। अब हम बात करते हैं संरक्षित वन। संरक्षित वन वे वन हैं जिसमें पशुओं को चराने व खेती करने की अनुमति कुछ विशिष्ट प्रतिबंधों के साथ प्रदान की जाती है। भारत के लगभग उनतीस दशमलव दो प्रतिशत वन संरक्षित वन हैं। अब हम बात कर लेते हैं तीसरा प्रकार, अवर्गीकृत वन। देखिए, अवर्गीकृत वन वे वन हैं जो अधिकांश दुर्गम हैं। अत्यधिक ऊंचाई और सघनता के कारण इन वनों में प्रवेश करना बड़ा ही कठिन होता है। इसी कारण इनको अवर्गीकृत श्रेणी में रखा जाता है। और देश के कुल वन क्षेत्रफल का लगभग 16.4 प्रतिशत वन अवर्गीकृत वन है। तो इन वनों में किसी भी प्रकार का कोई भी नियम कानून नहीं होता है। तो हमने जाना आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। तो आइए अब हम कुछ गृह कार्य आप लोग अपने उत्तर पुस्तिका में करेंगे। आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वनों में अंतर बताएंगे, अपनी उत्तर पुस्तिका में नोट करेंगे। साथ ही आप आरक्षित तथा संरक्षित वनों के कुछ उदाहरण भी अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख करके लाएंगे। तो आज हमने जाना प्रशासनिक आधार पर वनों को तीन भागों में बांटते हैं, आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और अगले वीडियो में हम अब जानेंगे विलुप्त प्रजातियां क्या होती हैं और संकटग्रस्त प्रजातियां क्या होती हैं।